तो जैसे कि कल मैंने आपको शाफ फोल्डिंग के बारे में बताऊंगे टीक है आपको जो शाफ फोल्डिंग सेफटी आपको कैसे रखनु आपको सबसे पहले अप ध्यान रखें कि जो भी scarf holding है इसका border properly placed है यानि good condition में है यानू जैसे कि जो भी जिसके लिए जिसे भी आपने platform बनाया है तो ये आपको चेकन है border strong है उसका निए ठीक है उसका जो support आपने ले रखा है जो huge purpose है वो क्या strong है जैसे कि आप देखे कि यह स्काफ फोल्डिंग पे जो परसिन खड़ा हुए इस तरीके से स्काफ फोल्डिंग जो है उसका जो प्लेटफॉर्म है आसपास की जो रेल्स है गार्ड रेल्स जो लगी हुई है क्या वो प्रॉपरली अटैच है उससे मतलब फिक्स्ट है वहां पे इधर उदर तो नहीं इस तरीके से ठीक है अब स्काफ फोल्डिंग पे जो भी परसिन खड़ा है वह पहली बात वह ऐसा ना हो कि उससे डर लगता हूं चाहिसे ऐसा नहीं होना चाहिए और फिर जो परसिन खड़ा हुए जो भी प्यूपल वहां पे हैं एक्यूपमेंट सप्लाई हो र गड्रे जो भी हैं ऑरके हैं तो हमैशा घ्यान रखना है है स्काफ publi जो भी आप यूझ rh रहे हैं वह गुट कंडिशन में हों जिसके कि आप easily और अच्छे से work कर सेके इस कंडिशन में हों ठीक है कि स्कार फॉल्डिंग पर work करना easy नहीं है जो भी पीपी वगेरा है वह आप वेर करके work करते हैं तो भी risk रहता है तो देखिए सबसे पहली चीज तो इसी से cover up हो जाएगी कि आपने scarf folding जब भी बनाया है तो उसको proper तरीके से अच्छे से बिलकुल safety के साथ उसे बनाई है और secondly आपने क्या-क्या PPS wear की है खुद को safe रखने के लिए ये भी चीज बहुत सारी चीज़े show करती है अब देखिए एक चीज और scarf folding की height कैसे होने चाहिए तो scarf folding की height जो वो more than four times से जादा नहीं होनी चाहिए ठीक है उससे जादा अगर होती है तो उसके dimensions उसके ties उसके braces सारी चीज़े कैसे use हो रही है किस तरीके से fitting की जा रही है higher scarf folding की तो आपके जो भी contractor है वहाँ पर उसे एक design submit करना होगा जो कि specialized third party company के द्वारा जो बनाया गया होगा approval होगा engineering, engineer consultancy से design किया हुआ होगा वही scarf folding यूज की जाएगी ठीक है ऐसे नहीं है कि आप कोई भी scarf folding यूज कर ले तो ये सारी चीज़े आप तभी कर सकते हैं जब आपके पास वो approved होगा, वो third party plan जो है खुद से आप नहीं कर सकते हैं जादा height की scarf folding यूज आपके पास पूरी authority के साथ वो सारी specialized जो भी है उनने design किया है उनके द्वारा approval होना चाहिए वो design बना हुआ होना चाहिए तो ही आप उसे use कर सकते हैं तो ये तो बात होगी height की कि आपको कैसे उसकी height होनी चीए scarf folding कितने height का हम use कर सकते हैं खुद से और उसके बाद अगर use करना हो तो हमें क्या करना होगा तो देखिए ये सारी चीज़े scarf folding कैसे बनानी है, क्या-क्या चीज़े हमें follow करनी है, कितनी height रखनी है, अब इसके बाट safety कैसे रखनी है, क्या-किया चीज़े उस पे चऩटने के लिए, उस पे जाकर work करने के लिए बहुत जाधा ज़रूरी है, दो चीज़े तो हमें चड़ने से पहले जो करनी है, तो उस पर जाके वर्क करने से पहले जो करनी है, वो हमने की, हाइट देखी, हमने बाकी सारा सिस्टम देखा, सब कुछ देखा, ठीक है, अब जो बाकी जो चीज है, वो हम कैसे देखे, है न, वो क्या है, वो जब प्यूपल अगर उस पर परसन जा रहा है, एक से जा रहे है तो कैसे जा रहे हैं क्या करना आप किया सेफ्टि उनको रहेगे वह बात करेंगे के का सबसे पहले उनका प्रोटेक्शन होना चाहिए, प्लेटफर्म उनका स्ट्रॉंग होना चाहिए, स्ट्रॉक्चर सपोर्ट होना चाहिए, एक्सिस होनी चाहिए कि किस तरीके से वो उतरेंगे, stability होनी चाहिए और basic section जो है उसका वो एकदम strong होना चाहिए ये सारी चीज़े भी देखी जाएंगे और plus उनके helmet वो पहने हो shifty shoes वो पहने हो, jacket वो पहने हो ठीक है और जब भी height पर work चल रहा तो coincidence लगे हो इस तरीकी की चीज़े भी follow की जाती है इससे ये पता चलता है कि scarf folding work जो चल रहा है वो हम कितनी safely कर रहे हैं हम अपने worker को कितना safe feel कर आ रहे हैं चिक है जब तक वो safe रही रहेगा तब तक हमारा work भी risky रहेगा अगर वो safe है तो बहुत chances है कि हमारा work भी safely होगा तो ये सारी चीज़े भी बहुत जरूरी है requirement है ये basic requirements है ये scarf folding work की ठीक है तो इसमें मैंने आपको ये सारी चीज़ बताई दी कि हमें क्या क्या most important है इनमें ये सारी चीज़े ही most important है कि हमें ये ये चीज़े करनी है जब भी हम scarf folding work कर रहा तो ठीक है तो यह मैंने आज आपको स्काफ फोल्डिंग सेफटी के बारे में बताया स्काफ फोल्डिंग कैसे क्या होता है स्काफ फोल्डिंग कैसे बनाना है क्या करना है इसमें अब सारी जीज़े कवर हो गई है रिक्वाइरमेंट्स भी हमें पता चल गई safety कैसे रखने है यह भी पता चल गया height केतनी होती है यह भी पता चल गया types केतने होते हैं यह भी पता चल गया तो scarf folding के बारे में लगबग सब कुछ पता चल गया है तो यह construction safety के अंडर आता है scarf folding ठीक है तो यह मैंने आज आपको बताया scarf folding safety के बारे में so thank you